नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योति सांगवान और आप देख रहे हैं सीधा सवाल। सीधा सवाल में आज हमारे साथ haryana की राजनीति के वो नेता हैं जो कि अपने तीखे तेवरों के लिए जाने जाते हैं, जबकि ये भी कहा जाता है कि वो जुबान के पक्के हैं। जी हाँ, haryana विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष और इनेलो के कद्दावर नेता Abhay Singh Chautala हमारे साथ उपस्थित हैं। चौटाला साहब, स्वागत है आपका।
बहुत धन्यवाद।
आप विपक्ष में हैं सर, आपकी पार्टी मुख्य विपक्षी दल है, कितना मजबूत देखते हैं खुद को?
हमने लोगों ने जो मैंडेट हमें दिया और जो जिम्मेवारी सौंपी थी, हमने इस साढ़े तीन वर्ष के अंदर
जी।
लोगों के साथ जहां कहीं भी सरकार ने अनदेखी करने की कोशिश करी या सरकार ने लोगों को कहीं परेशान किया, haryana में अकेली हमारी एक ऐसी पार्टी थी जिसने हर व्यक्ति के साथ खड़े होकर के मजबूती के साथ उसका साथ दिया और सरकार को मजबूर किया इस बात के लिए कि आपका निर्णय गलत था, हम और लोग अपनी जगह पे सही हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
आपको एक बड़ा उदाहरण बताता हूँ। हमारे नई नई सरकार बनने के बाद सरकार ने ये मान लिया कि आज जिस तरह मर्जी आप लोगों के ऊपर कोई भी नई चीज़ थोप सकते हो, क्योंकि सरकार तुम्हारी नई नई बनी है, आपके खिलाफ कोई इसको लेकर के एजिटेशन नहीं करेगा।
जी। हम्म। जी। हम्म।
और सब लोगों ने, हमने भी ये बात कही थी जब प्रेस के लोगों ने पूछा कि अब आपकी पार्टी का क्या रोल रहेगा, तो हमने खुल के कहा था कि हम एक वर्ष सरकार को देंगे, हम सरकार के कामकाज की एक वर्ष तक समीक्षा करेंगे, देखेंगे कि ये लोग ठीक से काम कर रहे हैं, जो बातें इन्होंने कही, जो वायदे इन्होंने किए वो पूरे कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं।
जी। ठीक है। हम्म।
उसी दौरान उन्होंने बिजली के रेट बढ़ा दिए।
जी।
हमारी पार्टी थी जिसने साढ़े चार महीने तक शक्ति भवन के ऊपर रोजाना एक एक विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं को बुला करके धरने दिए और सरकार को इस बात के लिए मजबूर किया कि मुख्यमंत्री को जब साढ़े चार महीने के बाद दूसरा सेशन आया, उसमें ये कहना पड़ा कि हम बिजली के आगे से कोई रेट नहीं बढ़ाएंगे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। ठीक है, ठीक है।
और हमने आम लोगों को इस बात के लिए कि सरकार आगे से भी कोई अगर इस तरह का स्टेप उठाएगी तो हम आपके साथ खड़े होंगे।
हम्म। ठीक है। जी चौटाला साहब, एसवाईएल की लड़ाई आप लोग लड़ रहे हैं, साथ ही स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट की सिफारिशों को लेकर आप लोग लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन सरकार पर असर नजर नहीं आता। क्या लगता है आप लोगों की लड़ाई बेअसर है फिर?
इस सरकार ने नहीं, पिछली congress की सरकार ने एसवाईएल का जो इश्यू था, जो सन उन्नीस सौ छियासठ के बंटवारे के बाद हमें जब पानी का बंटवारा हुआ तो उसमें से उसी वक्त नहर बना करके पानी मिलना चाहिए था।
जी। हम्म। जी।
congress की सरकार प्रदेश में थी, congress की पंजाब में थी, congress की सेंटर में थी।
हम्म।
उसी वक्त नहर के लिए ज़मीन एक्वायर करने के लिए सरकार को पैसा देना चाहिए था और नहर बनानी चाहिए थी। लेकिन इस पानी को केवल इस पर कैसे राजनीति की जाए, पंजाब ने भी राजनीति करनी शुरू कर दी, haryana ने भी उस पर राजनीति करनी शुरू कर दी।
जी।
congress ने इसको राजनीति की भेंट चढ़ाया। हमारी पार्टी जब सत्ता में आई सन उन्नीस सौ सतहत्तर में चौधरी देवीलाल जब मुख्यमंत्री बने, उन्होंने पहली दफ़ा प्रयास किया कि ये पानी हमें मिले। इकतीस मार्च सन उन्नीस सौ अठहत्तर को एक करोड़ रुपया पंजाब की सरकार को ज़मीन एक्वायर करने के लिए दिया और उसके बाद दो करोड़ रुपए फिर चौधरी देवीलाल ने पंजाब की सरकार को दिए कि उस जगह पे नहर का निर्माण हो।
जी। जी।
उसके बाद हमारी सरकार चली गई, भजनलाल मुख्यमंत्री बन गए, वो सारे एम एल एस को लेकर के congress में मर्ज कर गए और उस नहर के निर्माण को जो काम शुरू हो रहा था वो काम रुक गया।
जी। किरण चौधरी ये कहती है सर कि ना राजीव लोंगोवाल समझौता रद्द होता, ना नहर का निर्माण रुकता, तो नहर बन सकती थी और पानी haryana को मिल सकता था।
रुक रुकने उस नहर को उस वक्त बनाने की बजाय इन लोगों ने राजनीति की भेंट चढ़ाया। अब ये बेचारे फंसे हुए हैं, इनको राजीव लोंगोवाल समझौता क्या था, मेरे ख्याल इन्होंने कभी ध्यान से उसको पढ़ा भी नहीं होगा। उसके अंदर आर्टिकल सेवन और नाइन जो दो जो थे वो दोनों ऐसे थे जिसकी वजह से haryana प्रदेश को उस वक्त की congress की सरकार ने गिरवी रख दिया था एक तरह से। जिस चंडीगढ़ के ऊपर शाह कमीशन ने अपने फैसले में haryana के हिस्से में दिखाया, उस चंडीगढ़ को पंजाब को दे दिया था उसमें।
है न्याय युद्ध पार्ट टू इसे मान लिया जाए कि असर दिखेगा एक बार फिर से।
ये न्याय युद्ध का पार्ट टू है, मान नहीं लिया जाए, ये है।
हम्म।
आज पानी को लेकर के जिस तरह से haryana प्रदेश की सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद केंद्र की और प्रदेश की सरकार अनदेखी कर रही है, इसी तरह उस वक्त राजीव लोंगोवाल समझौते की आड़ में haryana प्रदेश को गिरवी रखा था।
जी। जी।
आज haryana प्रदेश को बर्बाद करने के षड्यंत्र रचे जा रहे हैं। हमने लोगों में जागृति हो इसलिए एक जन जागरण अभियान चलाया और आपको भी निमंत्रण देते हैं।
जी।
हम सात मार्च को दिल्ली के अंदर लाखों किसानों को लेकर के केंद्र और प्रदेश की सरकार के खिलाफ एक ऐसा आंदोलन खड़ा करने जा रहे हैं जिसका खामियाजा ना केवल बीजेपी को भुगतना पड़ेगा, साथ साथ congress को भी उसका खामियाजा भुगत भुगतना पड़ेगा।
हम्म, ठीक है। जी। ठीक है। चौटाला साहब, आपने बताया और पहले से भी है ये खबरें मीडिया में जानकारी है कि सात मार्च को आप लोग दिल्ली कूच करेंगे, पांच मार्च को बजट सत्र शुरू होना है, क्या मुख्य विपक्षी दल वहां उपस्थित नहीं रहेगा उस दौरान?
हम उपस्थित रहेंगे।
जी।
हम पाँच मार्च को गवर्नर के एड्रेस पे आएंगे और छः तारीख को जो डिबेट होगी गवर्नर एड्रेस पे, उसमें हिस्सा लेंगे।
हम्म। जी। हम्म।
और मैं इस बात के लिए जब बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की पाँच को मीटिंग होगी, रिक्वेस्ट करूँगा स्पीकर से कि आप सीटिंग बढ़ाओ, डबल सीटिंग करो, ताकि हमारी पार्टी के एमएलए खास करके गवर्नर के एड्रेस के ऊपर अपने अपने एरिया की बात रख सके और उसमें हिस्सा ले सके।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म।
और सात तारीख को भी ज़रूरी नहीं है कि हमारे सारे एमएलए वहाँ पे मौजूद हों, हम अपार हम अपने कुछ साथियों की
ठीक है। हम्म। विधानसभा में भेज सकते हैं।
विधानसभा की ड्यूटी लगा सकते हैं कि आप विधानसभा में रहो और जब मौका आए आपको बोलने का, आप सरकार की बेकायदगियों को लोगों के सामने उजागर करो।
ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है, इनेलो को बजट से कितनी उम्मीदें हैं? क्योंकि केंद्रीय जो बजट आया उसकी तारीफें आप लोगों ने नहीं की थी, अभी haryana के बजट से कितनी उम्मीदें?
haryana का जो बजट है, जहाँ तक सवाल है, पिछले तीन साल में इन्होंने टैक्स लेस बजट दिया, अब की बार भी उसी तरह का बजट लेकर के आएंगे।
हम्म। जी।
लेकिन बजट टैक्स लेस देने से कोई ये नहीं है कि आप haryana प्रदेश के अंदर कोई बड़ी सहूलियत किसी को देने जा रहे हो।
ठीक है।
ये तो दो महीने के बाद फिर कहीं ना कहीं टैक्स बढ़ा देते हैं।
हम्म।
उदाहरण आपके सामने, आज जो गांव में, जो शहर में जो पानी मिलता है आपके हुडा सेक्टर में पर्टिकुलर, जहां पानी बिल्कुल मुफ्त में दिया जाता था, आज इन्होंने उस पानी पीने के ऊपर भी टैक्स लगा दिया।
हम्म। ठीक है।
आज तो ऐसी हालत है कि जो लोग बुढ़ापा पेंशन से अपना गुजारा करते थे, उन लोगों को जो पैसा मिलता है, अगर उनके किसी फैमिली मेम्बर ने कोई लोन ले रखा है तो उस लोन की किस्त उस बुढ़ापा पेंशन से काट नहीं लगती, हमें नहीं, हमें लगती नहीं है।
हम्म। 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 ठीक है, ये परेशानियां हैं जो इनेलो को लगती हैं। आपने कहा कि बजट में जी विपक्ष
ये सारी चीज़ें लोगों की है।
हम्म।
लोग हमें आकर के बताते हैं कि आज हमारे सामने ये नई समस्या इन्होंने खड़ी करी है।
जी। हम्म।
आपको सीधा सा उदाहरण और देख लो, जेबीटी के टीचर आज जो है स्ट्राइक पे बैठे हैं, आज आशा वर्कर जो है वो इनके अगेंस्ट जो है आपके एजिटेशन कर रही है, आंगनबाड़ी के जो लोग हैं वो कर रहे हैं।
हम्म। जी। बहुत सारे, बहुत सारे महकमों से लोग सड़कों पर हैं, इसमें दो राय नहीं, इसमें दो राय नहीं।
बहुत सारे नहीं, बहुत सारे, बहुत सारे नहीं, हर वर्ग के लोग, कोई वर्ग ऐसा अछूता नहीं है प्रदेश के अंदर जो आज इनके अगेंस्ट।
जी। ठीक है। हम्म। लेकिन खास बात यह है सर कि सरकार का जो विश्वास कम हो सकता है अगर विपक्ष अपनी आवाज बुलंद करे, वो असर नजर नहीं आया।
आपको एक, एक नहीं, मैं, मैं आपको,
मैंने शुरुआत में भी कहा कि एक विपक्षी पार्टी कितनी मजबूती से लड़ाई लड़ रही है, सरकार पर कितना असर हो सकता है, सीएम पर कितना असर हो सकता है, जनता परेशान नजर आती है, सड़कों पर नजर आती है। आपने कहा आप आंदोलन कर रहे हैं लेकिन उसका असर नहीं,
आप कह रहे हो कि विपक्ष
बेअसर।
बेअसर नजर आ रहा है, ये मेरे ख्याल आपके सोचने का नज़रिया हो सकता है।
हम्म। हम्म।
आम आदमी जो है आज जाकर के आप मिलो, बात करो तो वो कहे आपको बताएगा कि congress ने उसकी अनदेखी करी है।
जी। हम्म।
congress तो केवल congress के नेता अपने वजूद के लिए लड़ रहे हैं, आम जनता के लिए अगर कोई लड़ रहा है तो वह Indian National Lok Dal पार्टी है।
जी। हम्म।
असर आप कहते हो दिखाई नहीं दिया।
हाँ।
पंद्रह तारीख को अमित शाह आए थे,
हम्म।
अगर अमित शाह का किसी ने विरोध किया, बाकियों ने तो बयान दिए, सही मायने में विरोध किया तो Indian National Lok Dal पार्टी ने किया।
जी। हम्म। अशोक तंवर भी पहुंचे थे चौटाला साहब साइकिल लेकर, हिरासत में ले लिया गया।
वो वो उससे उसको तो ये पूछना भी चाहिए कि तू किस चीज़ का विरोध करने गया था, क्या इशू था तेरे पास।
हम्म। हम्म।
ये ये तो गया था फोटो खिंचवाने के लिए, ये तो खबर में उसकी चर्चा हो इसके लिए गया था।
जी।
हम किसी इशू को लेकर के उसका विरोध कर रहे थे, हमने चिट्ठी लिखी, जब जवाब नहीं मिला तब हमने उसका विरोध किया।
बिल्कुल, कैबिनेट मंत्री ओपी धनखड़ ये कहते हैं कि पार्टी का कार्यक्रम था चौटाला साहब, पार्टी का कार्यक्रम था, सरकार का नहीं था।
और नहीं, अगला अगला ज, अगला जो विरोध है,
तो ये रिवाज ही गलत है लोकतंत्र में कि पार्टी के राष्ट्रीय प्रमुख आए और विपक्षी दल काले झंडे लेकर पहुंचे।
अगर अगर वो उनकी पार्टी का कार्यक्रम था तो फिर उसके ऊपर जो सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग हुआ है, जो सरकार ने पैसा खर्च किया है, जो 50 से 100 करोड़ रुपए के बीच बनता है, जिस तरह से 150 कंपनियां बुलाई गई, फिर ज़रूरत क्या थी?
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
सरकार को जब ये दिखाई दे रहा था कि तुम्हारी पार्टी का आज इतना बड़ा विरोध haryana में है, तो फिर वो यहाँ किस लिए आए थे, क्या लेने आए थे?
जी। हम्म।
क्या वो haryana के लोगों में एक नई और दहशत खड़ी करना चाहते थे? क्या वो haryana प्रदेश को फिर से आग के हवाले करना चाहते थे? क्या वो इस भाईचारे को ख़त्म करना चाहते थे?
ठीक है, जींद में आप लोग मजबूत हो भी और माने भी जाते हो। अभी अमित शाह की रैली हमने देखी, भीड़ वो नजर नहीं आती, लेकिन बीजेपी कहती है कि काफी सफल ये रैली रही। क्या इनेलो जवाब दे सकती है जींद में किसी रैली के जरिए?
हमें जवाब देने की ज़रूरत नहीं, जवाब तो जनता ने दे दिया।
हम्म।
जब ये लोग आए थे, किस तरह से इनकी भित पिटी, किस तरह से सोशल मीडिया ने इनको दिखाया।
जी। हम्म।
अगर आपने स्वयं देखा होगा, जो धनखड़ ये बात कहता है कि विरोध न करना चाहिए, उस धनखड़ ने स्वयं दो दो लोगों को ऐसे पकड़ के कहा कि चलो रैली में बैठो, और उन लोगों ने कहा कि क्यों, किस लिए, हम तुम्हारी रैली के लिए नहीं आए, हम तो हमें लाया गया पाँच सौ रुपये दे करके, हमें लालच दिया गया हेलमेट का, हमें लालच दिया गया जैकेट का, हमें लालच दिया गया मोटरसाइकिल की सर्विस का।
जी। हम्म। हम्म। ठीक है जी। हम्म। इस तरह के वीडियोस viral हुए, हालांकि हमने, हमने पुष्टि नहीं की ना जी।
मतलब ये viral नहीं, ये अगर viral हुए हैं, ये अगर viral हुए हैं तो फिर बिल्कुल सामने नहीं दिखाई दे रहा था किस तरह से उनका एक फेलियर है, कैसे बारी बारी मंच से नहीं उनके।
हम्म। ठीक है। चौटाला साहब, क्या रैलियों में भीड़ ना आना फेलियर हो सकता है?
हाँ बिल्कुल, सत्ता अगर अगर
आप लोगों की रैलियों में भीड़ आती है, लेकिन वो वोटर्स होते हैं। क्या वो वोटर्स होते हैं? अगर वो वोटर्स होते हैं तो इनेलो सत्ता में क्यों नहीं आती?
हम हम कोई भीड़ इनकी तरह ढो करके नहीं लेकर के आते, ना हम कभी किसी को ये लालच देते कि तू हमारी रैली में आना, तेरे को हेलमेट मिलेगा, पाँच सौ रुपये मिलेंगे।
हम्म। हम्म।
लोग अपनी मर्जी से चल करके हमारे पास हमारी रैलियों में आते हैं।
हम्म। चलिए, सवाल ये भी उठेगा कि आपने कहा कि जनता को बीजेपी में विश्वास नहीं है, इनेलो को क्या विश्वास है? क्या 2019 में किसी के साथ जा सकती है, गठबंधन किया जा सकता है? इसका जवाब लेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुकते हैं। उसके बाद ये सवाल बचे हैं कि क्या गठबंधन संभव है और किसके नेतृत्व में इनेलो 2019 में चुनाव लड़ सकती है। जवाब लेंगे इस ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद सीधा सवाल में एक बार फिर से आपका स्वागत है और अभय चौटाला साहब हमारे साथ स्टूडियो में हैं, जिनसे ये जानने की कोशिशें करेंगे सीधा सवाल में क्या इनेलो इस बार गठबंधन कर सकती है। चौटाला साहब।
नहीं, हमारा कोई गठबंधन नहीं होगा।
हम्म।
और एक चर्चा चला रखी है congress ने, भाजपा भी कहीं ना कहीं उसको आगे बढ़ा रही है कि आने वाले समय में भाजपा और लोकदल इकट्ठे हो सकते हैं।
जी। हम्म।
जिन लोगों ने इस प्रदेश के अंदर बेकसूर लोगों को मारने का काम किया है, जिन लोगों ने किसान की फसल को लूट लिया, जिन लोगों ने किसान की जेब के ऊपर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के नाम पर डाके डाले हैं, हम ऐसे लोगों के साथ किसी भी कीमत के ऊपर गठबंधन नहीं करेंगे।
हम्म। ठीक है, तो पुख्ता मान लिया जाए कि अभय चौटाला साहब ने सीधा सवाल में कहा कि गठबंधन नहीं होगा, उसके बाद ये नहीं कहा जाएगा कि राजनीतिक किसी तरह का बदलाव है, परिस्थितियों में बदलाव है कि गठबंधन हो गया उन्नीस में।
congress का congress का और नहीं, बिल्कुल नहीं, ये संभव नहीं है।
जी। हम्म।
गठबंधन के लिए हमारे पास बहुत से और राजनीतिक दल हैं जिनसे जिनसे कभी भी हमारी बातचीत हो सकती है।
क्या उसमें बीएसपी हो सकती है? जी।
ये कोई ज़रूरी नहीं है, बीएसपी हमारे से कोई अछूती नहीं है, हमारे बीएसपी पुराने सहयोगी रहे हैं और हमारे तो सीपीएम सीपीआई भी सहयोगी रहे हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
हमारे और बहुत से ऐसे छोटे-छोटे राजनीतिक दल इस प्रदेश के हैं जो पुराने सहयोगी और साथी रहे हैं। उस वक्त क्या समीकरण बने वो एक अलग बात है, लेकिन एक चीज़ मैं आपके सामने फिर क्लियर कर देता हूँ, हमारा काम congress और भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन नहीं हो सकता।
हाँ। उस वक्त कुछ भी समीकरण हो, इनेलो इनके साथ नहीं जाएगी।
कोई, कोई किसी भी कीमत पे नहीं, कोई संभव नहीं।
फिर क्या लगता है आपको कि मुद्दों का ये चुनाव होगा या फिर जातिगत चुनाव हो सकता है कि जाति के आधार पर चुनाव लड़ा जाए?
मुद्दों का नहीं, हमने कभी जाति के आधार पर राजनीति नहीं करी, हमने हमेशा मुद्दों की राजनीति करी है।
हम्म।
हमने हमेशा अपने प्रदेश को कैसे आगे बढ़ाया जा सके इस बात को लेकर के लोगों के बीच में जा कर के, अपनी बात कही है।
हम्म।
आज भी हम सौ का सौ फीसदी लोगों को कैसे सुविधाएं मिले उन इश्यूज को लेकर के आने वाले इलेक्शन में उतरेंगे।
जी। हम्म। आंदोलन को समर्थन दिया था, जाट आंदोलन को।
चौधरी नहीं, चौधरी देवीलाल ने, चौधरी देवीलाल ने हमेशा उस वर्ग को राजनीति में महत्व दिया जिसकी कहीं पहचान नहीं।
हम्म।
आपने जाट आरक्षण के इशू पे पूछा कि आपने जाटों को समर्थन दिया, मैंने उस वक्त भी समर्थन दिया, आज भी समर्थन देता हूं और आने वाले समय में भी <coughs> खुल के समर्थन दूंगा।
समर्थन दिया। हाँ। हम्म। हम्म।
इसलिए समर्थन जरूरी है। हर व्यक्ति चाहता है कि मेरा समाज मजबूत हो। किसी व्यक्ति को नहीं, किसी
चौटाला साहब, अगर मेरा समाज कह दिया जाता है तो फिर क्यों ना जो छवि है आपकी कि एक जाट नेता के तौर पर आपको जाना जाता है, फिर कैसे साफ किया जाए कि जातिगत चुनाव नहीं हो?
नहीं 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 नहीं, मैं हर वर्ग के लोग उन्होंने अपने अपने संगठन बनाए हुए हैं।
हम्म। ठीक है।
मैं जाट आरक्षण आंदोलन के बाद जाटों की तरफ से, उनके संगठन की तरफ से जो एक मीटिंग बुलाई गई थी, मैं उसमें भी गया और वहाँ भी समर्थन दे के आया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उसके बाद मुझे कुरुक्षेत्र में गुर्जर सम्मेलन हुआ, वहाँ मुझे उन्होंने मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया, मैं उसमें गया।
हम्म। में भीड़ भी आती है, हमने पहले भी कहा।
हमारे पास सारे समाज के लोग आते हैं।
आपका कैडर जो वोट बैंक है उसे भी मजबूत माना जाता है, उसमें दो राय नहीं। फिर क्या लगता है तीन सत्र गुजरने को हैं, आप लोग सत्ता में नहीं आए?
ये कोई बड़ी बात नहीं है कि कोई आदमी तीन सत्तर निकल गए या चार निकल गए या छः निकल गए।
हम्म। जी। हम्म।
हम राजनीति को इसलिए नहीं करते कि हम कोई सत्ता के लोभी हैं।
ठीक है।
हमें राजनीति चौधरी देवीलाल ने सिखाई। चौधरी देवीलाल ने जिस ढंग की राजनीति इस देश में करी, उन्होंने तो प्रधानमंत्री का पद भी अपने सर से ताज उतार के वीपी सिंह के सर पे रखा है।
हम्म। जो है किसानों के भी नेता और साथ ही बड़े नेता के तौर पर उनकी पहचान थी, इसमें कोई दो राय नहीं। फिलहाल क्या लगता है कि इनेलो के पास कौन सा वो चेहरा है जिसे आगे किया जा सकता है, चुनाव लड़ा जा सकता है कि हमारे सीएम पद के उम्मीदवार ये हैं, आप वोट दीजिए?
जिस दिन चुनाव की तारीख तय होगी, सौ फीसदी हमारी पार्टी की तरफ से फैसला होकर के आएगा कि ये हमारा चीफ मिनिस्टर का उम्मीदवार है, इसके नेतृत्व में हम चुनाव लड़ेंगे।
हम्म। जी। हम्म।
आज की तारीख में चौधरी ओम प्रकाश चौटाला हमारी पार्टी के सुप्रीमो है।
हाँ।
जो भी कोई निर्णय हम लेते हैं, चाहे कोई एजिटेशन को लेकर के है और चाहे कोई प्रदेश में राजनीतिक गतिविधियां बढ़ाने की बात है, चाहे अपने संगठन को मजबूत करने का इशू है, हम बकाया पीएससी जिसको कहते हैं,
हम्म। ठीक है, दिशा वहां से मिलती। 2014 के चुनाव से पहले कहा गया कि तिहाड़ जेल से बड़े चौटाला साहब जो हैं शपथ लेंगे, सीएम वो बनेंगे। अब की बार क्या संभव है? फिर सवाल ये इसलिए पहले उठते हैं कि पिछली बातें जहन में हैं।
अभी 2019 साढ़े दो थी, इस चुनाव के अंदर चुनाव से पहले इस बात को तय करेंगे कि हमारी पार्टी की तरफ से कौन नेतृत्व करेगा।
जी।
कहता हूँ
दुष्यंत अलग चलते हैं, अभय चौटाला अलग चलते हैं, जो वर्कर्स हैं उनमें भी किसी तरह के मतभेद हैं।
कोई एक परसेंट भी इस तरह की बात कहीं नहीं है।
हम्म।
ये सारा दिन congress के लोग करते हैं, उनको दिख रहा है उनके मौत जो सिराने खड़ी है।
जी। हम्म।
मैं और दुष्यंत दोनों उनको हर वक्त मौत की तरह नजर, मैं दुष्यंत को मैं अपनी तरफ से जिम्मेवारी सौंपता हूँ और जो जिम्मेवारी मैं सौंपता हूँ वो उस जिम्मेवारी को निभाता है।
हम्म। हम्म।
वो कोई अपनी मर्जी से कोई अलग से जाकर के पार्टी की गतिविधियां नहीं करता।
ठीक है चौटाला साहब, वो वो लोग कौन हैं फिर सोशल मीडिया पर जो अगला जननायक दुष्यंत चौटाला, अगला सीएम दुष्यंत चौटाला?
ये सब बकवास, ये, ये, ये
आप लोगों ने तय नहीं किया अभी कि सीएम पद का उम्मीदवार कौन होगा, वो सोशल मीडिया पर कौन लोग हैं? क्या आपकी पार्टी के कार्यकर्ता नहीं?
मैंने, मैंने, मैंने तो अब तक देखा नहीं इस तरह की कोई बात।
जी। हम्म, पूरी बागडोर आपने संभाल रखी है, एक बड़े नेता के तौर पर आप जाने जाते हैं, क्या साफ नहीं हो सकता?
अभी, अभी, अभी इस बात की जरूरत नहीं है।
संभावनाएं कितनी हैं कि संभावनाएं, संभावनाओं की अगर बात की जाए, संभावनाओं पर राजनीति चलती है सर, कितनी संभावनाएं?
ये कोई, कोई हर राजनीतिक, हर राजनीतिक, हर राजनीतिक पार्टी जो है उस दिन फैसला करती है जब चुनाव बिल्कुल सर पे आ जाता है, तब तय करती है।
हम्म। हाँ, तब तक आप लोग तब तक साफ नहीं करेंगे।
हमारा साफ है, हम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के नेतृत्व में चुनाव लड़े,
कई बार बातें ये भी आती हैं कि आपने कहा कि उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे, पिछली बार जो उन्होंने कहा कि तिहाड़ से शपथ लूंगा, बातें ये भी निकलकर सामने आई कि आप लोगों के अगेंस्ट वो गया, नेगेटिव गया।
वो सौ फीसदी शपथ ले लेते हैं।
ले सकते थे, कानून का शासन है सर, कानून का शासन।
अगर, अगर दो दिन, हाँ हाँ, अगर, अगर दो दिन, दो दिन पहले वो सरेंडर ना होते तो सौ फीसदी हमारी पार्टी की सरकार बनती।
हम्म। जी। हम्म।
वो जिसको मर्जी चाहे चीफ मिनिस्टर बनाते, लेकिन वो शपथ एक तरह से उन्हीं की थी। आज भी हाँ, औपचारिक तौर पे तो, औपचारिक तौर पे तो वो नहीं बन सकते थे, ये तो कानून से ऊपर कोई भी नहीं है।
एक तरह से औपचारिक तौर पर नहीं थी वो, वो सीएम बन नहीं सकते थे। जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। तो आपके मुद्दे कौन से रहेंगे जिनके साथ 2019 में जाएंगे?
मुद्दे तो आज की मौजूदा सरकार ने इतने दे रखे हैं कि किन किन मुद्दों को लेकर के लोगों के बीच में जाएंगे।
हम्म। हम्म।
सबसे बड़ा मुद्दा एस वाई एल है।
जी।
हमारी लड़ाई पहली एस वाई एल को लेकर के है, हमारी लड़ाई स्वामीनाथन को लेकर के है, हमारी लड़ाई दादूपुर नलवी नहर को लेकर के है।
हम्म। ठीक है।
चाहे उनके खिलाफ कार्रवाई हो,
सवाल में अभय चौटाला ये साफ करते हैं कि अगर आप लोग सत्ता में आएंगे तो स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट की सिफारिशें लागू होंगी, एसवाईएल का निर्माण किया जाएगा, दादूपुर नलवी नहर को जो रोका गया, जी, हम्म, ये तमाम चीजें होंगी।
लागू होंगी नहीं, हम सरकार पे दबाव बनाएंगे कि होनी चाहिए। हम, हम केंद्र की सरकार को इस बात के लिए कहेंगे कि स्वामीनाथन की रिपोर्ट को लागू करो हर हालत में।
हम्म। जी।
अगर वो लागू नहीं करेंगे, हम अपनी तरफ से किसान को इन्वेस्ट,
ठीक है, ये किसानों की बात थी, छात्रों की बात कर लें, युवा जो राजनीति है उसकी बात कर लें। बीजेपी ये कहती है कि जो छात्र संघ के चुनाव थे वो होने ही थे, हमारे घोषणा पत्र में शामिल था, इनसो ने क्रेडिट लिया।
तो साढ़े तीन साल तक बीजेपी कहाँ सोई हुई थी?
हम्म।
अगर उन्होंने अपने घोषणा पत्र को लागू करना था तो साढ़े तीन वर्ष क्यों निकाले?
जी।
इनको जिस दिन ये आए थे सत्ता में, आते ही इनको डिक्लेयर करना चाहिए था कि चुनाव कराए जाए, तो उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
हम्म। तो 2004 से पहले क्या छात्र संघ चुनाव की जरूरत नहीं थी जब आप लोग सत्ता में रहे?
हम जब सत्ता में थे उस वक्त के अंदर एक कमेटी का गठन किया हुआ था, जिस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट देनी थी कि छात्र संघ के चुनाव किस तरह से कराए जाए, कैसे चुनाव हो, वो कोई एक प्रदेश के लिए नहीं था।
हम्म। जी। हम्म।
ये कमेटी जो बनाई गई थी ये केंद्र की सरकार की तरफ से थी और उसने पूरे देश के अंदर छात्र संघ के चुनाव पे अपनी रिपोर्ट देनी थी।
हम्म। जी। हम्म।
हमारी सरकार जब थी तब तक उसकी कोई रिपोर्ट आई नहीं।
जी।
नंबर दो, अब आप
लिंगदोह कमेटी की 2006 में आती है, उससे पहले आप लोगों ने डूसू के चुनाव लड़े।
inlo का संगठन था और हमने अपने inlo के संगठन को ये जिम्मेवारी दी थी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के चुनाव हो तो तुम अपनी इकाई को मजबूत करने के लिए वहाँ चुनाव लड़ो।
जी। हम्म। जी।
ये जरूरी नहीं है कि चुनाव जीतने के लिए लड़ो।
हम्म। हुड्डा साहब की भी एक बार बात कर लेंगे।
इतना शुरू कर दो।
हुड्डा साहब भी कहते हैं कि बदले की कार्रवाई करवाई जा रही है, आप लोग भी कहते हैं कि बीजेपी उनको बचाने की कोशिशें कर रही है।
400 पेज की चार्जशीट दी थी, सरकार ने साढ़े तीन साल निकाल दिए जांच कराने में।
जी।
पता नहीं किस वजह से कहाँ इनकी नूरा कुश्ती हो रही थी।
हम्म।
एक सीबीआई ने अपनी तरफ से दस्तावेज कोर्ट को सौंपे, उससे पहले रोना शुरू कर दिया, चिल्लाना शुरू कर दिया, कहना शुरू कर दिया कि यह सिर्फ और सिर्फ फंसाने की बात है।
ठीक है। हम्म।
फंसेगा तो उस दिन जिस दिन 400 पेज की इंक्वायरी होगी।
ठीक है, उस पर काम होगा। आप पर भी आय से अधिक संपत्ति का मामला है, क्या वो आपका जितना एक्टिव आपको होना चाहिए विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष के तौर पर, विपक्षी नेता के तौर पर, उस काम को प्रभावित करता है किसी भी लिहाज से?
बिल्कुल ही नहीं, एक परसेंट नहीं।
हाँ।
मेरी जो जिम्मेवारी है मैं उसको बहुत अच्छी तरह से निभाना जानता हूँ, मैं बहुत अच्छी तरह से उसको निभा भी रहा हूँ।
हम्म। जी। कि 2019 में किससे मानते हैं कि मुकाबला है, congress से मुकाबला है या फिर बीजेपी से?
ने भारतीय जनता पार्टी का दिवालिया पिटते हुए पंद्रह तारीख को देखा नहीं।
जी।
congress की हालत आपके सामने नहीं कि छह जगह बटे हुए हैं congress के लोग, इन पे लोग कैसे विश्वास करेंगे।
हम्म। हम्म।
ये हालात सन उन्नीस सौ सतासी जैसे होंगे, मुकाबले की बात थोड़ी होगी, एक तरफा चुनाव होगा।
जी। हाँ,
इन लोगों को तो सीट, सीट कैसे जीती जाए इसके लिए लाले पड़ जाएंगे।
एक तरफा चुनाव है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया और बातचीत के सवालों के जवाब दिए।
चलो, बहुत धन्यवाद आपका।
तो ये थे अभय चौटाला साहब हमारे साथ सीधा सवाल में, जिनकी ओर से साफ कर दिया गया कि जनता का विश्वास बीजेपी से उठ चुका है, जो कि जींद की रैली में साफ नजर आया। congress के नेता खुद ही वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो इनेलो एकमात्र ऐसा राजनीतिक दल है जो जनता की आवाज को उठा रहा है, उसे बुलंद कर रहा है, उसके हितों की लड़ाई लड़ रहा है और दो हज़ार उन्नीस में भी किसान के हितों के आधार पर इनेलो लड़ाई लड़ेगी।